नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का SanskritiIAS YouTube channel पे स्वागत करता हूं। हमारी आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बिल और इसके क्यूआर कनेक्शन के बारे में। दरअसल आजकल देश में क्यूआर कनेक्शन का एक खास चलन देखा जा रहा है। इस खास चलन में हिंदू और मुस्लिम समुदाय दोनों ही जुड़ चुके हैं और जहां एक तरफ मुस्लिम समुदाय जुड़ करके वक्फ बोर्ड बिल के लिए अपना विरोध दर्ज कर रहा है, वहीं हिंदू समुदाय इसमें शामिल होकर के वक्फ बोर्ड बिल के प्रति समर्थन दे रहा है, उसको पास करने के लिए सिफारिश कर रहा है। समझते हैं चीज़ों को क्या क्या है इससे जुड़ी हुई सभी चीज़ें। तो देखिए, हमारी जो न्यूज़ है वो कह रही है कि Waqf बोर्ड अमेंडमेंट बिल 2024 के संबंध में मुस्लिम समुदाय द्वारा QR कोड जारी कर दिया गया था और जब इन्होंने QR कोड जारी किया तो मुस्लिम समुदाय ने कहा था कि भाई इसे सभी मस्जिदों के बाहर लगाया जाए, सभी लोगों से कनेक्ट किया जाए ताकि लोग QR कोड को स्कैन करें और स्कैन करने के बाद में वो वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बिल के अगेंस्ट अपनी बातें रखें और कोशिश करें कि ये बिल देश में पास ही ना हो पाए। क्योंकि ये बिल बीते दिनों लोकसभा में पेश हुआ था, लेकिन उसके बाद जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को दे दिया गया था। अब कमेटी इसके ऊपर विचार कर रही है और कमेटी ने लोगों से राय मांगी है, तो लोगों से जो राय मांगी है उसके लिए वेबसाइट पे इन्होंने सब चीज़ें अपडेट की हैं। अब क्या हो रहा है कि मुस्लिम संगठनों ने क्या किया कि QR कोड को बनाया, इसको स्कैन करने का सीधा आप उसी पोर्टल पे पहुंचेंगे जहां पर आपसे राय मांगी गई है। आप जाएं सीधा और आप अपनी राय दें। अब ये चलन शुरू हो गया। अब जैसे ये सब चीज़ें होने लगी और मुस्लिम संगठन ने ये काम किया तो हिंदू संगठन भी आगे आए, उन्होंने भी QR कोड का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और उन्होंने कहा कि भाई जाओ और जाकर के जितना हो सकता है इसको सपोर्ट करो और ये वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बिल देश में पास होना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए। तो अब ये लहर बहुत तेजी से बढ़ गई है और सब जगह पर देखा जा रहा है कि QR कोड इसी प्रकार से स्कैन हो रहे हैं और लोग अपनी हाँ ना भेज रहे हैं। एक खास मस्जिद के बाहर का दृश्य है जो आपको तस्वीर में देखने को मिल रहा है फिलहाल। ठीक है, तो सारी कहानी जानेंगे, थोड़ी बात वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बिल की भी करेंगे कि वो किस प्रकार से व्यवस्था को बदल रहा है, सारी बातें करेंगे। लेकिन जरूरी है कि एक न्यूज़ हम लोग समझ लें पहले। दरअसल हिंदी दिवस के अवसर पर SanskritiIAS आपके लिए खास ऑफर लाया। ये ऑफर 13 से 16 सितंबर तक के लिए वैलिड है, जिसमें आपको 75% तक का डिस्काउंट दिया जा रहा है। तो इस डिस्काउंट के तहत जो कोर्सेज शामिल हैं वो online live pen drive test series और डीएलपी कोर्सेज हैं। तो 75% डिस्काउंट लेना है आपको, तो इसमें शामिल कोर्सेज जो जो हैं यूपीएससी कोर्स और पीसीएस कोर्स आप लोग की स्क्रीन पर हैं। तो आप लोग चाहें अपनी तैयारी को अच्छा करने के लिए कोई भी कोर्स ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप लोग nine triple five one two four one two four पर कॉल कर सकते हो, अपनी बातें पूछ सकते हैं और चीज़ों को सॉल्व करा सकते हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है और लिमिटेड समय के लिए, तो जल्द से जल्द ऑफर ले लीजिए। हम लोग बात करते हैं फिलहाल अपनी न्यूज़ की।
तो आपको बता चुका हूँ कि Waqf बोर्ड अमेंडमेंट बिल लोकसभा में पेश हुआ था, जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को भेज दिया गया था, अब वो राय मांग रही है, ठीक है। तो ये सारी की सारी स्थिति डिस्प्यूट वाली मैं पहले ही क्लियर कर चुका हूँ कि मुस्लिम समुदाय ने क्यों बनाया QR कोड और क्या है उससे जुड़ी हुई चीज़ें, लोगों से अपील कर रहे हैं। हिंदू संगठन आ गया, उसने भी यही सारा काम किया और जगह जगह QR कोड लगाए और लगा करके लोगों से समर्थन के लिए कह रहे हैं। तो सांप्रदायिक सही माहौल इसको कह सकते हैं, मुस्लिम समुदाय प्रॉपर अगेंस्ट में, हिंदू समुदाय पूरा सपोर्ट में। पर क्यों और क्या हो रहा है ऐसा इस बिल की वजह से, ये चीज़ें समझनी थोड़ी ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो वक्फ बोर्ड Waqf Property को कंट्रोल करता है, उसी से जुड़े हुए कुछ खास मामले इस संशोधन विधेयक में शामिल हैं। आज के समय में क्या स्थिति है पहले वो समझते हैं और उसके बाद हम लोग बाकी चीज़ें समझेंगे। तो सबसे पहले वर्तमान कानून को समझते हैं कि आज का जो वर्तमान कानून है वो क्या बातें कहता है। तो बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि वक्फ संपत्ति क्या होती है, ठीक है, Waqf Property क्या होती है, पहले इसकी बात करते हैं। देखिए दरअसल जो Waqf Property होती है उस प्रॉपर्टी का मतलब होता है अल्लाह की संपत्ति। अब हालांकि अल्लाह स्वयं तो नहीं आ सकते चीज़ों को मैनेज करने के लिए, तो अल्लाह ने अपने प्रतिनिधि अपॉइंट किए हुए हैं कि आप इस संपत्ति को संभालेंगे। हालांकि इस संपत्ति से लाभ नहीं कमाना होता, लाभ के लिए नहीं है ये, बस इस संपत्ति का अर्थ ये होता है कि इस संपत्ति पे किसी व्यक्ति का अधिकार नहीं है। किसका अधिकार होगा? वक्फ बोर्ड का अधिकार होगा। और वक्फ बोर्ड इस संपत्ति का इस्तेमाल समुदाय के लिए, धर्म के सभी लोगों के कल्याण के लिए, जन कल्याण के लिए, ऐसे कार्यों के लिए करेगा। हालांकि हो सकता है कि आप इससे कुछ व्यापार कर रहे हो, लेकिन उससे जो लाभ होगा उस लाभ का आप अपने लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे, पूरे समुदाय के लोगों के लिए इस्तेमाल करेंगे। और जो भी लोग आते हैं मुस्लिम समुदाय के, उनके कल्याण के काम करेंगे। चाहे आप यहाँ मदरसा बना सकते हैं, अगर संपत्ति खाली है तो मदरसा बना सकते हैं, हॉस्पिटल बना सकते हैं, स्कूल बना सकते हैं, या आप इसके यहाँ पर मस्जिद वगैरह बना सकते हैं, वो सब आपका अपना मामला है। सारा निर्णय जो होता है वो वक्फ बोर्ड लेता है। तो ये होती है वक्फ संपत्ति। हालांकि ये व्यक्ति के नाम पर नहीं होती है, खरीद बेच भी नहीं सकते, ये भी स्थिति इसमें देखी जाती है। तो वक्फ संपत्तियों की सुरक्षा के लिए देश में उन्नीस सौ पचानवे में एक खास कानून बनाया गया था। दो हज़ार तेरह में इसमें कुछ संशोधन कर दिए गए थे, ठीक। अब आज के समय में Waqf Property के लिए हमारी जो सेंट्रल एजेंसी है या सेंट्रल हमारे पास में जो एक डिपार्टमेंट है, विभाग है, वो है सेंट्रल वक्फ काउंसिल। केंद्रीय स्तर पर सेंट्रल वक्फ काउंसिल जो है ये हमारी माइनॉरिटी मिनिस्ट्री के अधीन आती है और इसके पास वक्फ बोर्ड की जिम्मेदारी है। तो सबसे ऊपर स्तर पे माइनॉरिटी मिनिस्ट्री हमारी, उसके बाद हम देखते हैं कि उसके अंदर बनाई हुई है Waqf Property के लिए सेंट्रल वक्फ काउंसिल। अब सेंट्रल वक्फ काउंसिल तो है ये तो केंद्रीय स्तर पर, राज्य स्तर पर क्या होगा, तो राज्य के स्तर पर आप बनाते हैं वक्फ बोर्ड और वह वक्फ बोर्ड वक्फ संपत्ति को सीधे तौर पर संभालता है। हालांकि एक वक्फ संपत्ति के लिए एक प्रतिनिधि होता है और वो उससे जुड़े हुए सभी निर्णय लेता है। तो सेंट्रल वक्फ काउंसिल का काम केंद्रीय सरकार को वक्फ संपत्ति से जुड़ी सलाह देना होता है। साथ साथ यही काउंसिल वक्फ बोर्ड के लिए भी चीजें निर्धारित करती है, इसकी देखरेख करती है और इनको निर्देश भी देती है, ठीक है। तो वर्ष दो हज़ार तेरह में कुछ संशोधन कर दिए थे, जिसके बाद जोड़ दिया गया था कि वक्फ काउंसिल राज्य के वक्फ बोर्डों की निगरानी करेगी, उन्हें सलाह मशवरा भी देगी। वक्फ बोर्ड के अंदर चयनित सदस्य होते हैं, एक चेयरमैन भी होता है और सरकार एक मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त भी करती है। ये सभी चीज़ें रहती हैं और सैलरी वगैरह जो होती है वो गवर्नमेंट की तरफ से ही इन लोगों को मिलती है, जो भी इसके अंदर प्रतिनिधि होते हैं वक्फ बोर्ड को संभालते हैं।
ठीक है, अब इसके अलावा वक्फ संपत्ति के प्रबंधन के लिए मुतवल्ली नियुक्त होते हैं, यही सारा के सारा जिम्मेदारी संभालते हैं। संपत्ति का सीधा नियंत्रण मुतवल्ली के हाथ में ही होता है और संपत्ति से जुड़े हुए सभी निर्णय यही लेते हैं और एक तय प्रतिशत वक्फ बोर्ड को ये देते हैं कुल आय से लेकर के। वक्फ एक्ट उन्नीस सौ पचानवे के तहत प्रावधान किया गया है कि अगर किसी जायदाद का बहुत लंबे समय से ईदगाह या मस्जिद के रूप में इस्तेमाल किया जाता है तो वह संपत्ति वक्फ बोर्ड की हो जाएगी। इसके अलावा उन्नीस सौ पचानवे का कानून इन मामलों में भी खास है कि वो कहता है कि अगर मान लीजिए कभी भी किसी भी प्रॉपर्टी पे डिस्प्यूट हो जाएगा, अगर मान लीजिए कभी दो लोग सामने खड़े हो गए, मान लीजिए कोई भी व्यक्ति, सपोज मैं हूं, मैं किसी जमीन का हकदार हूं, वो जमीन मेरी है, लेकिन सामने वक्फ बोर्ड भी खड़ा होकर कह रहा है कि वो जमीन मेरी है। अब दोनों में डिस्प्यूट हो गया क्योंकि जमीन एक ही है, उसी एक जमीन पे दो क्लेम कर रहे हैं, एक जनरल पब्लिक का है और एक वक्फ बोर्ड का है। अब डिस्प्यूट खड़ा हो गया। अब डिस्प्यूट खड़ा होने के बाद क्या होगा कि वक्फ बोर्ड के पास मामला जाता है और वक्फ बोर्ड निर्णय करेगा कि वो संपत्ति किसकी है और किसकी नहीं है। हालांकि सामान्य तौर पर यह देखा जाता है कि संपत्ति जो है वक्फ बोर्ड के हक में ही चली जाती है, लेकिन मान लीजिए कि वक्फ बोर्ड ने निर्णय दे दिया कि संपत्ति वक्फ बोर्ड की और सामान्य व्यक्ति की नहीं है, तो अब यहाँ पर व्यक्ति को न्यायपालिका जाने का कोई अधिकार नहीं। व्यक्ति यहाँ तो यहाँ पे न्यायपालिका जाएगा और ना ही यहाँ पर न्यायपालिका में जाके ये मांग कर सकता है कि वक्फ बोर्ड ने मेरे साथ गलत किया है, अन्याय किया, बेशक उसके पास सारे पेपर्स क्यों ना हो। तो अब कुछ चीजों को बदला गया क्योंकि महिलाओं को स्थान नहीं दिया जाता था, गैर धर्म के लोग शामिल नहीं थे, वहीं वक्फ बोर्ड का अधिकार पूरी तरह से बना हुआ था, जुडिशरी का स्थान नहीं था, सरकार की इन्वॉल्वमेंट नहीं थी। तो सरकार नया बिल लेके आई। सरकार ने कहा हम इन चीज़ों को थोड़ा डायनामिक बनाना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि मामला जो है वो सरकार के अंडर भी आ जाए, सरकार भी चीज़ों की देखरेख करे और पूरी चीज़ वक्फ बोर्ड ही क्यों संभाले जब हमारे पास न्यायपालिका है, एक सुव्यवस्थित न्यायिक व्यवस्था है हमारे पास में, उसको भी तो हम शामिल कर सकते हैं। तो उन्होंने कुछ कुछ चीज़ों को बदला। क्या क्या बदलाव हो रहे हैं बिल के माध्यम से समझते हैं। कह रहे हैं कि अब कभी भी अगर किसी प्रॉपर्टी पर डिस्प्यूट होगा तो डिस्प्यूट की स्थिति में डिप्टी कलेक्टर या डिप्टी कमिश्नर के पास में राइट होंगे, यानी कि डिस्प्यूट अब आपको जो होगा देखना होगा, या मान लीजिए कोई भी सरकारी जमीन को लेकर के, कई बार क्या होता है कि वक्फ बोर्ड क्या करता है कि गवर्नमेंट के लैंड पे भी क्लेम करता है कि ये सरकारी जमीन नहीं है, ये वक्फ बोर्ड की जमीन है। और ये लोग क्या कहते हैं कि भारत सरकार कब आई, उन्नीस सौ सैंतालीस से ही तो हम देखते हैं कि भारत सरकार जो आज की सरकार है उसका चलन है, इससे पहले तो जमीन वक्फ बोर्ड की थी, हमारे ये ये इत्यादि इत्यादि कई सालों से कई सदियों से इस जमीन को संभाल रहे थे। बाद में सरकार ने आके कह दिया कि जमीन हमारी है, ऐसा कैसे हो जाएगा, पहले से तो ये हमारे पास थी। अब बहुत बार ऐसा हुआ कि सरकारी जमीनों पे ही वक्फ बोर्ड का क्लेम होने लगा, वक्फ बोर्ड मांगने लगा कि भाई हमारी जमीन है खाली करो। अब सरकार परेशान हो गई, तो सरकार ने कह दिया कि देखो अब जब कभी भी किसी भी जमीन पे वक्फ बोर्ड और गवर्नमेंट का डिस्प्यूट होगा तो यहाँ पर राइट होंगे जिला कलेक्टर को या डिप्टी कमिश्नर को। अब ये जो जिला कलेक्टर या डिप्टी कमिश्नर जिसको भी ज़िम्मेदारी मिलती है, वो पहले तो देखेगा प्रॉपर्टी कहाँ है, कैसी है, उससे जुड़े हुए डॉक्यूमेंट क्या कहते हैं, वक्फ बोर्ड की अपील क्या कहती है, उससे जुड़ा हुआ सरकार का इतिहास क्या कहता है, वो सारी चीज़ों को समझेगा। और जितने दिनों तक जिला कलेक्टर या जिला कमिश्नर इन चीज़ों को देख रेख कर रहा है, उतने दिनों तक उस प्रॉपर्टी का कोई भी इस्तेमाल नहीं करेगा। अंत में जिला कलेक्टर को पूरी की पूरी रिपोर्ट सबमिट करनी होगी। सिर्फ इतना ही नहीं, उस प्रॉपर्टी पर जो निर्णय आएगा वो तो सबमिट करना ही करना है। इसके अलावा आपके पास अब एक प्रॉपर डाटा होना चाहिए। जिला कलेक्टर की जिम्मेदारी है कि कितनी Waqf Property है, उन सभी चीज़ों को जाने समझे और प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन करे, क्योंकि भी रिकॉर्ड मेंटेन नहीं होता तो ज़रूरी है कि रिकॉर्ड वगैरह मेंटेन करके रखा जाए बढ़िया से, ताकि पता हो कि कौन कौन संपत्ति वक्फ बोर्ड की है, ताकि बाद में किसी और की प्रॉपर्टी पे क्लेम ना कर सके अनावश्यक रूप से। ठीक है, इसके अलावा केंद्रीय वक्फ परिषद राज्यों के वक्फ बोर्ड में दो गैर मुस्लिम प्रतिनिधि भी अब नियुक्त करेगी। पहले गैर मुस्लिम प्रतिनिधियों को कोई स्थान नहीं था, अब गैर मुस्लिम प्रतिनिधि भी आएंगे। वहीं इसके अलावा अब कह दिया गया कि वक्फ बोर्ड के अंदर महिलाओं को भी स्थान दिया जाएगा। इसके अलावा जनरल पब्लिक के डिस्प्यूट के मामले में पहले यह हुआ करता था कि अगर जनरल पब्लिक का डिस्प्यूट हो गया किसी प्रॉपर्टी पे तो वक्फ बोर्ड को निर्णय लेना होता था और वक्फ बोर्ड जो भी जजमेंट देगा उस जजमेंट के खिलाफ अब न्यायपालिका नहीं जा सकती। अब इन्होंने चीजों को बदल दिया। अब इन्होंने कहा है कि मान लीजिए वक्फ बोर्ड कुछ भी डिसीजन देता है, ठीक है, वक्फ बोर्ड ने देखा, जाना, समझा, डिसीजन दिया, लेकिन अब कोई भी व्यक्ति वक्फ बोर्ड के फैसले के अगेंस्ट हाई कोर्ट जा सकता है और हाई कोर्ट के फैसले के अगेंस्ट आप चाहें तो सुप्रीम कोर्ट तक भी जा सकते हैं। ये पूरे सिस्टम इन्होंने अब कर दिया है, यानी कि वक्फ बोर्ड जो पहले जुडिशरी से अलग था, अब जुडिशरी से कनेक्ट कर दिया है। वक्फ बोर्ड एक प्रकार से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की तरह काम करेगा। अगर फैसला आपको ठीक नहीं लगता तो आप हाई कोर्ट जा सकते हैं, उसके बाद आप आगे भी जा सकते हैं, ये अधिकार भी आपको मिल गया है। तो पहले सर्वोच्च अदालत वक्फ बोर्ड थी इस मामले में, लेकिन अब नहीं रहेगी। बोहरा और अखागनी समुदायों के लिए एक अलग बोर्ड बनाने के लिए भी इन्होंने बात रखी है कि इनका वक्फ बोर्ड अब अलग रहा करेगा। वक्फ का पंजीकरण सेंट्रल गवर्नमेंट के एक पोर्टल पे होगा। आपको प्रॉपर रिकॉर्ड बताना होगा कितनी कितनी प्रॉपर्टी कहाँ कहाँ कैसी कैसी है और उसका डॉक्यूमेंट भी सबमिट करने होंगे। ऐसा नहीं है कि क्लेम कर दिया तो हो गई, नहीं, डॉक्यूमेंट्स भी प्रॉपर देने। संपत्ति वक्फ की है या नहीं, ये फैसला अब वक्फ बोर्ड नहीं करेगा, क्योंकि अगर गवर्नमेंट से डिस्प्यूट होगा तो जिला कलेक्टर के पास राइट्स आ गए हैं। और इसके अलावा ये भी देखा जाता है कि अब अगर जनरल पब्लिक से हुआ है तो उस मामले में आप हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। वक्फ ट्रिब्यूनल बनाया जाएगा जिसमें तीन के बजाय अब दो सदस्य होंगे और मामले को देखा करेंगे। ट्रिब्यूनल के फैसले को नब्बे दिन के भीतर आप हाई कोर्ट में चुनौती दे सकते हैं और हाई कोर्ट में चुनौती देने के बाद में आप उसको आगे भी बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो जैसे कि आपको बताया कि वक्फ बोर्ड के अकॉर्डिंग मांग चलेगा, उसको अब नाम दे दिया गया ट्रिब्यूनल बोर्ड के रूप में। अब वो एक ट्रिब्यूनल बनाया जाएगा, ट्रिब्यूनल के अंदर सदस्य जो होंगे वो सारा मामला देखेंगे, लेकिन पहले सारा का सारा मामला वक्फ बोर्ड ही देखा करता था, सारी चीज़ें वही संभाला करता था। तो वही बोर्ड अब ट्रिब्यूनल के रूप में काम करेगा, यानी कि कुछ सदस्य चुने जाएंगे, मामला संभालेंगे और अंतिम फैसला करेंगे कि क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा।
इसके साथ ही अब ये भी देखेंगे कि हाईकोर्ट के फैसले से आप खुश नहीं है तो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। इसके अलावा एक मामला ये भी है कि 12 साल से वक्फ की ज़मीन पर अगर अतिक्रमण किया हुआ है किसी ने तो कब्जा करके वहां पर अब वह किसी को भी अपना बना सकते हैं, ज़मीन को मालिक बन सकते हैं ज़मीन का, ये भी इन्होंने प्रावधान कर दिया। तो काफ़ी चीज़ें बदल गई हैं, सिस्टमेटिकली चीज़ों को कर दिया गया है, सरकार ने अपना दायरा बढ़ाया है। इसके अलावा ट्रिब्यूनल के जो पहले पावर्स थी, यानी कि जो वक्फ बोर्ड की पावर्स थी, उसको अब बोर्ड से कुछ ट्रिब्यूनल्स को राइट दे दिए गए हैं, चीज़ें बदल दी गई हैं, ट्रिब्यूनल के फैसले को आप आगे ले जा सकते हैं कोर्ट तक। पूरा मामला सिर्फ और सिर्फ वक्फ बोर्ड के आसपास ही अब नहीं घूमेगा। पहले न्यायिक बोर्ड इनका जो रहता था सारे फैसले करता था, लेकिन अब चीज़ें बदल गई हैं, अब जुडिशरी जुड़ गई है, सरकार जुड़ गई है और सभी चीज़ इस प्रकार से अब रहने वाली हैं। ठीक है, तो क्या लगता है आप लोगों को, क्या चीज़ें सही हैं या गलत हैं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। ये भी बताएं कि ये बिल पास होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। वक्फ संशोधन बिल के अनुसार वक्फ ट्रिब्यूनल के फैसले को कितने दिन के भीतर हाई कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है? 90 दिन में, 120 दिन में, 180 दिन में या 365 दिन में? आंसर कमेंट कर दीजिएगा। और ठीक इसी के साथ ही आप लोग इस वीडियो को चाहें तो बिल्कुल बाकी साथियों तक शेयर ज़रूर करें। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना है और ऐसे वीडियोस के लिए बने रहना है sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पे। हम लोग बाकी बातें करेंगे हमारी अगले वीडियोस में कुछ नए विषयों के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे विदा। Thank you so much.